नमस्कार दोस्तों ट्रक टॉक्स के इस नए एपिसोड में आपका स्वागत है और आज की वीडियो में हम देखने वाले है भारत की चहीती ट्रकों में से सबसे चहीती ट्रक अशोकले लैंड की 1618 इस गाड़ी के बारे में तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं वीडियो में जाने से पहले आएए थोड़ी सी जानकारी पाते है अशोकले लैंड 1618 इस गाड़ी के बारे में दोस्तों ये गाड़ी आपको दो फॉर्मैट में मिलेगी फुले बिल्ट टिपर और 1618 चैसिस इस फॉर्मैट में दोस्तों चैसिस फॉर्मैट में आपको चार दिये गए है जो की है 18 feet, 20 feet, 24 feet और 32 feet आइए आगी वीडियो को continue करते हैं आइए देखते हैं अशोकले लैंड 1618 चैसिस के एक शोरूम कीमत के बारे में दोस्तो इसकी एक शोरूम कीमत की रेंज 15.5 से 16 लाक रूपे के बीच में रखी गई है और ये कीमत भारत के अलग- और अने स्पेसिफिकेशन के बारे में इंजिन की बात करें तो इस गाड़ी में 5660 cc का H-Series CRS TCIC यानि की Common Rail Turbocharged Intercooled Diesel BS4 इंजिन IEGR यानि की Intelligent Exhaust Gas Recirculation Technology के साथ दिया गया है जिसमें आपको यूरिया फ्लूइट डालने की जरूरत नहीं है ये इंजिन मैक्सिमम पावर द गेर्पियम पे गेर्बॉक्स की बात करें तो दोस्तो इस गाड़ी में आपको 6-speed manual गेर्बॉक्स 380 mm डायमीटर के क्लच के साथ दिया गया है और क्लच बुष्टर सिस्टम भी इसमें दिया गया है आईए देखते हैं 16-18 चैसिस के सस्पेंशन, ब्रेक्स और अन्य चीज के समय काम आने वाले helper springs भी दिये गया है ब्रेक्स की बात करें तो दोस्तो इस गाड़ी में full air SCAM brake system ABS एनिकी anti-lock braking system के साथ दिया गया है और parking brake की बात करें तो इसमें pneumatic airline parking brake दिया गया है जो की पीछे के wheels पर काम करता है उससे के साथ साथ driver convenience के लिए इस गाड़ी में आपको power steering दी गई है ताकि लंबी जर्नी में driver गाड़ी आसानी से चला सके दोस्तो इलेक्ट्रोनिक सिस्टम की बात करें तो इस गाड़ी में आपको 24 volt क्या electronic system यानि की बारा बारा ओल्ट की दो बैटरिया कॉट आफ स्विच के साथ दी गई है ग्रेडेबिलिटी यानि की चड़ाई लांगने की शमता की बात करें तो वो है 31% की दोस्तो fuel tank इसमें आपको 300 लिटर का दिया गया है जो की polymer से बना गया है दोस्तो polymer fuel tank होने के कारण इसमें जब भी ठोकर लगने पर ये तूटता नह पर चलाने पर दोस्तो आईए देखते हैं अशोकले लेंड 16-18 चैसिस के वजन और आयाम यानि की weights और dimensions के बारे में ये गाड़ी आपको सिफ कॉल चैसिस फॉर्मेट में देखने को मिलेगी जिसका जीवी डवल्यू यानि की ग्रॉस वेहिकल वेट है 16200 किलो यानि की 16.2 इस गाड़ी में आपको 4 डेकलेंट अवेलेबल है जो की है 18 फीट, 20 फीट, 24 फीट और 32 फीट इस गाड़ी के टायर्स की बात करें तो इसमें आपको 60 टायर मिलेंगे यानि की 6 में टायर और एक एक एक्स्ट्रा स्टेपनी जो की R20 यानि की 20 इंच के दिये गये है क्लेरेंस यानि की जमाइन से उचाई की बात करें तो है 253 मिलिमीटर्स की दोस्तो आइए देखते है अशो क्लेलेंट 16 ट्रा चैसिस के कॉम्पिटिटर्स यानि की प्रतियोगीता के बारे में तो दोस्तो इस गाड़ी की चैसिस फॉर्मेट में एक ही प्रतियोगीता है व आइए बात करते हैं अशो क्लेलेंट 16 ट्रा चैसिस के वारेंटी और फीचर्स के बारे में मुल्बुत फीचर्स की बात करें तो इस गाड़ी में ड्राइवर कन्विनेंस के लिए पावर स्टेरिंग ब्लोवर्स और डिजिटल इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर दिये गए है ताकि ड्राइवर गाड़ी आसानी से चला सके सेफटी सिस्टम की बात करें तो इस गाड़ी में आपको सीट बेल्ट्स और एंटी लोग ब्रेकिंग सिस्टम यानि की एबीय स्टैंडर दिये गए है वारेंटी की बात करें तो अशो क्लेलेंट इस गाड़ी पर आपको चा सिमेंट इंडस्ट्री, टिपर्स, टैंकर्स, मार्केट लोड, एफमसीजी प्रोड़क्स, फार्मसीटिकल प्रोड़क्स और रफ्रिजेटर कंटेनर्स के फॉर्मेट में इस्तमाल कर सकते है तो दोस्तों कैसी लग यह वीडियो मुझे नीचे कमेंट सेक्शन में जरूर मैं हर कमेंड का रिप्लाइ देता हूँ यह रिक्वेस्ट थी वीडियो की बहुत लोगों की 1618 पर वीडियो बनाओ आशोक लेलेंड की क्योंकि यह बहुत अच्छी ट्रक है जैसा कि मैंने वीडियो में पहले मेंशन किया था कि बहुत सरो लोग इस ट्रक से प्यार करते है तो मैंने बोला कि चलो एक वीडियो पना देते हैं इस पर दोस्तों यह जो ट्रक है इसका जो 1618 जो नाम है अभी कुछ दिनों में एस पर new gvw rules 1918 हो सकता है इस ट्रक का नाम थोड़े दिनों में तो updated वीडियो मॉडिल पर भी वीडियो जल से जल में लाने का कोशिश बने रहे हैं दोस्तों कैसी लगी वीडियो मैं फिर से बोल रहा हूगे कैसी लगी वीडियो मुझे नीचे कमेंट शेक्ट में ज़रूर बताना एक लाइक जबर चोड़ देना वीडियो के नीचे motivation मिलता है यार मैं आपको मिलते हूँ अगली वीडियो में तब दक के ट्रिपल एकस्टन ब्लोक, स्ट्रक टॉक्स, बाइबाई, जय हिन्ग!